नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है रंजीत और आप देखना शुरू कर चुके हैं बिहार के संविदा कर्मियों का लोकप्रिय network news 444 news network. तो दोस्तों, एक बार फिर आपका हमारे चैनल में स्वागत है, हार्दिक अभिनंदन है। तो दोस्तों, आज हम जो है कि बिहार के तमाम पंचायती राज के प्रतिनिधि, बिहार के तमाम संविदा कर्मियों से संबंधित और जुड़ी हुई खबर हम आपको दिखाने जा रहे हैं। तो दोस्तों, अभी तक आपने हमारे वीडियो को लाइक नहीं किया है, चूँकि वीडियो में आप लोग खो जाते हैं और वीडियो को लाइक करना और सब्सक्राइब करना भूल जाते हैं, तो आपसे अनुरोध है कि वीडियो को तुरंत लाइक कर दीजिए। तो दोस्तों, आज की जो खबर है, पंचायती राज व्यवस्था के त्रिस्तरीय पंचायतों में वार्ड सदस्य, mukhiya Sarpanch, उप सरपंच, जिला पार्षद, पंचायत समिति के साथ साथ बिहार के जितने भी संविदा कर्मी है, जिनमें अवर्गीकृत कर्मी, डेली वेजेज वाले कर्मी और जो है कि आउटसोर्स के कर्मी और जो पूर्ण रूप से संविदा कर्मी है, उन सबसे जुड़ी हुई खबर है यह। इस खबर को देखिए, स्किप वीडियो को मत कीजिएगा, पूरा खबर देखिएगा, आपको बहुत अच्छी जानकारी मिलेगी। तो दोस्तों, आज जो है कि बिहार विधानसभा का बजट सत्र शुरू हो रहा है। अब बजट सत्र से इन लोगों का क्या संबंध है, यह भी हम आपको बता देते हैं। चूंकि किसी भी जनप्रतिनिधि को भत्ता या मानदेय मिलता है, किसी संविदा कर्मी, आउटसोर्स कर्मी और अवर्गीकृत कर्मी को भी कुछ जो है कि सरकार मानदेय देती है, या बिहार में कोई भी किसी प्रकार की योजना चलती है तो उन सभी योजनाओं के लिए सरकार जो है कि बजट में प्रावधान करती है। यदि बजट में प्रावधान ही नहीं हो तो कुछ नहीं हो सकता है। हवा हवाई घोषणाएं करने से कुछ नहीं होता है। जो है कि तटस्थ और जरूरी जो होती है वह बात होती है बजट में प्रावधान करना, बजट को विधानसभा में पारित करवाना। जब तक विधानसभा से बजट पारित नहीं होगी, बजट में व्यवस्था नहीं करेगी सरकार, तब तक राशि खर्च करने के लिए वित्त विभाग से एक फूटी कौड़ी किसी को नहीं मिलता है। तो चूंकि सभी लोगों को बजट से सीधा जुड़ाव है, सीधा लगाव है, इसलिए हम आपको बजट सत्र में क्या चल रहा है, सरकार इसमें संविदा कर्मी जनप्रतिनिधियों सहित बिहार के आमजनों को क्या तोहफा देने वाली है, बारी बारी सारी बातें आपको हम बताने जा रहे हैं, तो वीडियो में बने रहिए दोस्तों। तो बिहार विधानसभा का बजट सत्र आज से शुरू हो गया। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी बजट सत्र में शामिल होने के लिए विधानसभा पहुंचे, जहां विधानसभा के साथ ही सदस्यों ने नीतीश जी का अभिवादन किया। इस मौके पर सीएम ने विजय कुमार सिन्हा से मुलाकात किए। आज शुरू हो रहे बजट सत्र में बिहार सरकार 2022-23 के लिए अपना बजट आगामी सत्र में पेश करेगी। आगामी जो बैठक होगी विधानसभा की, उसमें जो है कि 22-23 का बजट सरकार पेश करेगी, जिसमें अलग अलग संविदा कर्मियों के बढ़े हुए मानदेय की राशि भी सरकार बजट में पेश करेगी। वहीं पंचायत राज के निर्वाचित प्रतिनिधियों, जिनमें wardsadsya, sarpanch, पंच, उप सरपंच, मुखिया, उप मुखिया सहित जिला पार्षद एवं प्रतिनिधियों के बढ़े हुए भत्ता आदि का भी बजट में उल्लेख और प्रावधान करना होगा। साथ ही साथ सरकार संविदा कर्मियों को जो मानदेय वृद्धि करने जा रही है, उसका भी जो है बढ़े हुए मानदेय का प्रावधान बजट में करके सरकार जो है कि बजट पेश करेगी। साथ ही पंचायत में चलने वाली योजनाएं, जिनमें सात निश्चय पार्ट टू के साथ साथ अति पिछड़ा अनुदान, मनरेगा योजना, लोहिया स्वच्छ बिहार अभियान, मुख्यमंत्री सोलर लैंप ग्रामीण योजना, ग्राम पंचायत विकास योजना और बिहार के तमाम योजनाएं जिनका मैं इस समय नाम नहीं ले रहा हूं, बिहार में बहुत सी योजनाएं चलती है, उन योजनाओं का जो है कि इस बजट सत्र में पेश किया जाएगा कि कितना सरकार जो है कि राशि योजनाओं पर खर्च कर करने जा रही है और अपना बजट सदन में पेश करेगी, जिसमें स्पष्ट हो जाएगा कि किसको क्या मिलेगा। यह तो बजट होन, पास पेश होने पर ही पता चलेगा, किंतु ऐसा माना जा रहा है कि 2022-23 के बजट में सरकार बिहार के पंचायत प्रतिनिधियों सहित बिहार के संविदा कर्मियों के मानदेय में वृद्धि की को ध्यान में रखकर बजट तैयार कर रही है, जिससे अतिरिक्त राशि का समावेश बजट में किया जा चुका है। आज के दिन विधानसभा अध्यक्ष के द्वारा विधानसभा में दिवंगत सदस्यों को श्रद्धांजलि दिया गया और अगली बैठक 28 दो दो हज़ार बाईस तक के लिए स्थगित किया गया। बजट में सब कुछ होता है। संविदा कर्मी सहित पंचायत प्रतिनिधियों और बिहार सरकार के तमाम योजनाएं बजट पर पूरी तरह से निर्भर होती है, क्योंकि यह बजट में प्रावधान नहीं होगा तो किसी को कुछ नहीं मिलेगा। इसलिए बजट बहुत ही महत्वपूर्ण कड़ी होती है। इसके संबंध में हमने अपने सूत्रों से पता किया तो हमें बताया गया कि सरकार जो है कि जनप्रतिनिधियों सहित बिहार के तमाम संविदा कर्मियों को तोहफा दे सकती है, इसलिए हमारी नज़र बजट पर रहेगी। इसमें संविदा कर्मियों और पंचायत प्रतिनिधियों सहित बिहार के आम जनता को सरकार क्या तोहफा देने जा रही है, इस पर जो है कि हमारा ध्यान केंद्रित रहेगा। और जिस रोज बजट पारित होता है उस रोज अलग अलग विभागों का जो है कि किसको क्या मिला, पूरा डाटा अखबार सहित हम अपने चैनल पर भी प्रकाशित और प्रसारित करने का काम करेंगे। तो दोस्तों, आज की जो यह महत्वपूर्ण खबर है हम यही समाप्त करते हैं। मिलते हैं अगली वीडियो में कुछ महत्वपूर्ण जानकारियों के साथ। तब तक के लिए आपसे अनुरोध है कि अभी तक आप लोग जो है कि बहुत सारे लोग हमारे वीडियो को देखते हैं, लेकिन हम हमारे वीडियो में जो है कि सब्सक्राइबर जो है कि सब्सक्राइब करना भूल जाते हैं, जो कतई उचित नहीं है। सब्सक्राइबर का पैसा नहीं लगता है, आप सब्सक्राइब कीजिएगा तो हमको जो है कि वीडियो बनाने का मोटिवेशन मिलेगा, हमारे चैनल का रीच बढ़ेगा। तो आपसे पुनः अनुरोध करते हैं कि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। जय हिंद, जय भारत, जय बिहार, जय सम।